Property, सभी पर्सन्स इसकी सेल, परचेज या रेंटिंग कभी ना कभी अपनी लाइफ में करते ही है। आप सभी ने भी करी होगी या फिर हो सकता है फ्यूचर में करने की सोच रहे होंगे। तो ईयर 2024 में Property के बाय, सेल और रेंटिंग के Tax Rules बदल गए हैं, इसीलिए ये सारे नए Rules आपके साथ डिस्कस कर रही हूँ। बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है, आप खुद तो देख ही रहे हैं। नीचे दिए गए शेयर के टैब से और भी पर्सन्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा WhatsApp, Telegram, Twitter and Facebook पे शेयर करें। आप देख रहे हैं CA Guru Ji, मैं हूं CA पूजा। तो मैं आपको वन बाय वन बायर के पॉइंट ऑफ व्यू से, फिर सेलर के पॉइंट ऑफ व्यू से और फिर रेंटिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से डिस्कशन कर रही हूं। पहले समझते हैं Tax Rules बायर के पॉइंट ऑफ व्यू से। Property को अगर आप बाय करते हैं यानी परचेज करते हैं तो दो तरह के Tax एप्लीकेबल होते हैं, स्टैम्प ड्यूटी और दूसरा है TDS. ये Rules एप्लीकेबल होते हैं जब आप Property को परचेज कर रहे हैं। स्टैम्प ड्यूटी होती है आपका जो आ, सर्कल रेट है या आपने जितने में Property Buy करी है उनमें से जो भी वैल्यू हायर होती है उस पर आपको स्टैम्प ड्यूटी पे करनी होती है। इसके बेसिस पर आपके Property की रजिस्ट्री कराई जाती है। TDS का रूल कहता है कि अगर आपकी Property की टोटल वैल्यू रुपीज़ फिफ्टी लाख से ज़्यादा है तो आपको सेलर का वन परसेंट TDS डिडक्ट करके गवर्नमेंट को डिपॉजिट कराना होता है। इस केस में अगर आप TDS डिडक्ट करते हैं तो आपको एक फॉर्म यूज़ करना होता है ट्वेंटी सिक्स क्यू बी। इसी फॉर्म के थ्रू आप TDS डिपॉजिट भी करते हैं और यही आपका एक तरह से TDS की रिटर्न भी मानी जाती है जब बायर एक सेलर का TDS डिपॉजिट कराता है। ये पैन बेस्ड होता है। इस तरह की वीडियोस आपको हमारे चैनल पर डिटेल में मिलेंगी, उनको ज़रूर देखना। तो ये प्रोसेस होती है परचेज के केस में। अब अगर अभी तक आपने कोई Property Buy नहीं करी है तो आपको पता होगा कि Property का फ्यूचर बहुत ही ब्राइट माना जाता है। Property एक ऐसी चीज़ है जो आपके फ्यूचर को सिक्योर करती है और साथ ही आप अगर कोई अपना घर खरीद रहे हैं खुद के रेजिडेंस के लिए तो आपको एक रहने की जगह देती है। आपने अपना बिजनेस शुरू करना है, आप कमर्शियल Property खरीद रहे हैं, कोई दुकान खरीद रहे हैं, तो इससे आप अपने बिजनेस को वहाँ पर चला सकते हैं, ग्रो कर सकते हैं। और फ्यूचर में कोई भी फाइनेंशियल कॉम्प्लेक्सिटी आपको लगती है कि मुझे Finance की ज़रूरत है, पैसों की ज़रूरत है, तो आप इस Property को बेच के फंड भी इकट्ठा कर सकते हैं और इन प्रॉपर्टीज़ की वैल्यू ना बढ़ती ही रहती है। जैसे मान लो आपने ईयर 2004 में कोई Property खरीदी 50 लाख में और आज हम हैं ईयर 2024 में, तो मैं मुझे पूरी उम्मीद है कि ये वैल्यू 50 लाख नहीं होगी, अब ये वैल्यू बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी होगी, हो सकता है 1.5 करोड़ भी हो गई हो। तो Property की इन्वेस्टमेंट को इसीलिए बहुत ज़्यादा पसंद किया जाता है क्योंकि इसकी रिटर्न्स बहुत अच्छी होती हैं। तो अगर आप भी Property Buy करने की सोच रहे हैं पर आपको लगता है कि मुझे Property तो ठीक है मैं खरीद लूँगा, पर मुझे जो भी Property पसंद आती है ना उतना मेरा बजट ही नहीं होता, मेरे पास इतने पैसे ही नहीं होते। तो जब भी आपके पास पैसों की कमी होती है तो आपके पास एक ऑप्शन होती है लोन लेने की। जितना पैसा आपको कम पड़ रहा है आप उतने अमाउंट के लिए बैंक के पास लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। पर कोई भी बैंक आपको लोन देने से पहले आपके कुछ डॉक्यूमेंट्स चेक करता है। सबसे पहला डॉक्यूमेंट होता है आपकी आईटीआर, सेकेंड डॉक्यूमेंट होता है आपकी बैंकिंग, अगर आप सैलरीड पर्सन है तो आपके फॉर्म 16 एंड ये तो डॉक्यूमेंट्स हैं जो आपको अपने पास तैयार रखने ही चाहिए अगर आप लोन लेने की सोच रहे हैं। देन बैंक आपका एक चीज़ और चेक करता है, वो है आपका Credit Score. क्या है ये Credit Score?
होते हैं आप।
जानते हैं के Credit Score के levels, poor, average, good and excellent. These are basis on some points और जैसे जैसे ये पॉइंट्स आपके बढ़ते हैं आपको लोन लेने में आसानी हो जाती है। अगर आप एक्सीलेंट लेवल पर आ जाते हैं तो ये मानिए कि बैंक खुद ही आपके पीछे पीछे आते हैं आपको लोन देने के लिए। आप अपने Credit Score बिल्कुल फ्री में चेक कर सकते हैं मेरे डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से। वहाँ से आपको व्हाट्सएप पर मिलेंगे हर महीने के free updates, वो भी कई लैंग्वेजेस में। सिर्फ इतना ही नहीं, पैसा बाजार आपको आपके सभी ब्यूरो से Credit Score Check करने के ऑप्शन फ्री में देता है। अपना Credit Score Check करना बहुत ज़रूरी है। दो तरीके के क्रेडिट चेक्स होते हैं, soft check and hard check. जब आप अपना Credit Score खुद चेक करते हैं तो वो सॉफ्ट चेक के अंदर आता है, और जब बैंक किसी इंक्वायरी के लिए आपका Credit Score Check करता है तो वो हार्ड चेक के अंदर आता है। हार्ड चेक आपके Credit Score को इम्पैक्ट करता है, लेकिन सॉफ्ट चेक नहीं करते हैं। इसीलिए आप अपना Credit Score हर महीने ज़रूर चेक करें, क्योंकि ये आपको बताता है कि बैंक आपकी क्रेडिबिलिटी कैसे चेक करते हैं। पैसा बाजार का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, अभी जाकर चेक करें। तो जैसा कि मैंने आपको बताया है कि आपका Credit Score बहुत इंपॉर्टेंट होता है, डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से अभी फ्री में अपना Credit Score जरूर चेक करें। तो अभी मैंने आपके साथ जो रिक्वायरमेंट शेयर करी है लोन लेने के लिए, हो सकता है अभी आपको ये लगे कि मेरा ऐसा कोई भी प्लान नहीं है, मुझे क्या ज़रूरत है इन सभी चीज़ों की, बट फ्यूचर का किसी को नहीं पता। फ्यूचर में कभी भी अगर आपको कोई भी लोन लेना है तो यही सभी मेजर रिक्वायरमेंट्स होती हैं लोन लेने के लिए। अभी से अगर अपना Credit Score इंप्रूव करना शुरू कर देंगे तो ये आपके लिए भी बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगा, और Property को बाय करने से आप भी Property की वैल्यू बढ़ने के जो बेनिफिट्स होते हैं उनको ले सकते हैं। टैक्सेशन के Rules ये बाय वैल्यू पर मैंने आपके लिए शेयर करे हैं। अब हम बढ़ते हैं सेलर के पॉइंट ऑफ व्यू से। सेलर्स के टैक्सेशन Rules 23 जुलाई से चेंज हो चुके हैं। 23 जुलाई 2024 को क्या हुआ था? यूनियन बजट अनाउंस हुआ था मोदी गवर्नमेंट के फिर से बनने के बाद, फॉर्म होने के बाद। 23 जुलाई को हमारा फाइनल बजट प्रेजेंट हुआ था, जिसने Property के Tax Rules में मेजर चेंज कर दिया। आपके सामने दो Tax रेट्स प्रेजेंट कर दिए गए, 20% एंड 12.5%। ये 20% था विद इंडेक्स, अब इंडेक्स कॉस्ट के बारे में नहीं पता तो वो मैं अभी आपको बताऊंगी, और ये 12.5% था विदाउट इंडेक्सेशन।
तो पर्सन्स के पास ये दो ऑप्शंस तो दे दी गई, ये बोलकर कि अगर आपने Property एक्वायर करी है ट्वेंटी थर्ड जुलाई 2024 से पहले और उसको अगर आप Sell कर रहे हो, उस पर अगर Tax आप निकाल रहे हो, ये है सेक्शन 112, तो आप ये दो ऑप्शन सिलेक्ट कर सकते हैं। मेरे यहाँ पे ना एक एक वर्ड पे फोकस ज़रूर करना क्योंकि मैं आपको बहुत इंपॉर्टेंट बातें यहाँ पे बताऊंगी। तो सेक्शन 112 हमारा बात करता है Tax ऑन कैपिटल गेन की। उसके अंदर हमारे पास Property के केस में दो Tax Rules की बात सिर्फ किन कैटेगरीज में करेगी, रेजिडेंट इंडिविजुअल एंड HUF। वो अगर कैपिटल गेन निकालते हैं और उस पर अगर वो Tax पे कर रहे हैं गवर्नमेंट को, ध्यान रखना कैपिटल गेन निकालते हैं और अगर Tax पे कर रहे हैं सेक्शन 112 में रेजिडेंट इंडिविजुअल या HUF, तो वो इन दोनों ऑप्शंस में अपना Tax निकाल के कंपेयर करेंगे। अगर उनको लगे कि किसी एक रिजीम में मेरा Tax ज़्यादा बन रहा है तो ज़्यादा की वैल्यू को फोरगो कर दिया जाएगा। अभी मैं आपको एग्जाम्पल से भी बताऊंगी। पर अगर हम कैपिटल गेन निकालने की बात करें, जो हम कैपिटल गेन निकालते हैं उसकी अगर हम बात करें तो उसके लिए आपको सेक्शन 48 को रेफर करना है। सेक्शन 48 ने आपको कैपिटल गेन निकालने के लिए एक ही ऑप्शन अब प्रोवाइड करी है कि जितनी आपकी Property की सेल वैल्यू है उसमें से directly cost of acquisition minus कर दे, वेदर आपने Property को दो साल से ज़्यादा होल्ड करा है या नहीं। अभी मैं आपको सारे कंसेप्ट बता रही हूँ, ये है टैक्सेशन के रूल, आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। तो मैं आपको एग्जाम्पल से समझाती हूँ। जब भी कोई पर्सन Property को बाय करता है तो वो अगर उन्हें, अगर वो पर्सन उस Property को 24 मंथ्स तक होल्ड करके सेल कर रहा है तो ये होता है शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन या लॉस। और 24 मंथ से अबव अगर उसने उसे होल्ड किया है और फिर सेल कर रहा है तो यहाँ निकलता है लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन या लॉस। ठीक है, तो Tax रेट मैंने आपको बता दिया सेक्शन 112 में है। और कैपिटल गेन हमारा कैसे निकलता है, शॉर्ट टर्म के केस में हमारा अभी तक जो टैक्सेशन निकलता था वो होता था सेल प्राइस में से माइनस किया जाता था cost of acquisition and cost of improvement, और बैलेंस आपका आता था शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन या लॉस। जैसे हम एक एग्जाम्पल लेते हैं, एक पर्सन है राम, उसने अपनी Property Buy करी थी एक 50 लाख की, हम ईयर ले लेते हैं ईयर 2023 में जुलाई मंथ में, ठीक है, और अब उसको वो बेच रहा है अगस्त 2024 में, यहाँ बेच रहा है उसको 75 लाख रुपीस में। तो आप देखिए उसने इसे 24 मंथ से कम के लिए होल्ड किया है, तो ये उसका यहाँ पर short term capital gain arise होगा। तो इस केस में इसका सेलिंग प्राइस हो गया 75 लाख, कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन हो गया 50 लाख, कॉस्ट ऑफ इंप्रूवमेंट हम मान रहे हैं कोई नहीं है, तो यहाँ पे उसका शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन निकलता है 25 लाख। और शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन की टैक्सेशन हमारी स्लैब रेट के हिसाब से करी जाती है।
क्लियर है आपको? तो शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन पे तो ना पहले कोई इंडेक्स का बेनिफिट मिलता था और ना ही अब मिल रहा है। पर अब अगर हम यहाँ पर आए लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन, यहाँ पे हम लॉन्ग टर्म के लिए एग्जाम्पल ले लेते हैं। मान लीजिए राम ने 2004 में एक प्रॉपर्टी 20 लाख की बाय करी थी और 2024 में वो इसको सेल कर रहा है 1 करोड़, ठीक है। तो यहाँ पे अब उसका कैपिटल गेन, अगर वो 23 जुलाई से पहले इस प्रॉपर्टी को बेच देता तो हम बिफोर लिख लेते हैं यहाँ पे, अलग तरीके से निकलेगा, और 23 जुलाई के बाद अगर इस प्रॉपर्टी को बेचेगा तो अलग तरीके से निकलेगा। 23 जुलाई से पहले अगर बेचता तो फिर तो ये जो 1 करोड़ का इसका सेलिंग प्राइस है, इसमें से 20 लाख हम माइनस नहीं करते, हम पहले 20 लाख का उसी कॉस्ट का इंडेक्स प्राइस निकालते, यानी महंगाई बढ़ने की वजह से क्या इम्पैक्ट आया है उसकी प्रॉपर्टी वैल्यू पे। तो हम 20 लाख को मल्टीप्लाई करते cost inflation index of year 2024, divide करते cost inflation index of year 2004 which is 113। ये अप्रोक्सीमेट आएगा 64 लाख। तो यहाँ पे इसका 1 करोड़ में से 64 लाख माइनस होता, बैलेंस इसका कैपिटल गेन निकलता 36 लाख। तो 23 जुलाई से पहले तो इस तरह से आपकी कैपिटल गेन की कैलकुलेशन हो रही थी। अब 23 जुलाई के बाद इस केस में कैपिटल गेन कैलकुलेशन होगी, 1 करोड़ में से सीधा 20 लाख माइनस करे जाएंगे, यानी कैपिटल गेन निकलेगा 80 लाख रुपीस। तो देखिए कितना डिफरेंस आ गया, 80 लाख और कहाँ 36 लाख। ठीक है, क्लियर हो गया आपको। ये मैंने कैपिटल गेन निकालना समझाया है जो बात करता है सेक्शन 48। अब अगर कोई पर्सन यहाँ पर टैक्स पे करना चाहता है, यानी वो उसको फर्दर इन्वेस्ट नहीं कर रहा है या उसका कोई भी इसमें से सेट ऑफ नहीं है किसी लॉस का, तो अगर वो पर्सन अब यहाँ पर टैक्स देना चाहेगा सेक्शन 112 के अकॉर्डिंग वो देगा, तब वो इन दोनों ऑप्शंस के लिए कंपेयर कर सकता है कि अब मुझे 36 लाख पर 20% टैक्स लगा के देखना है और 80 लाख पर 12.5% टैक्स लगा के देखना है। इन दोनों में से जो भी मेरे लिए कम होगा मैं वो ऑप्ट कर सकता हूँ। इसको अब हम बोल रहे हैं न्यू टैक्स रिजिम, जो ये है हमारा, और जो बिफोर वाला सिनेरियो है उसको ओल्ड टैक्स रिजीम के नाम से डिनोमिनेट कर रहे हैं। तो यहाँ पे एक बार हम टैक्स निकाल लेते हैं कि 36 लाख पे कितना बनता है और 80 लाख पे 12.5% कितना बनता है। मैंने टैक्स निकाला 36 लाख का ट्वेंटी सिक्स, ट्वेंटी परसेंट, तो ये आ रहा है 7.2 लाख, और 80 लाख का अगर मैं 12.5% निकालती हूँ तो ये 10 लाख आ रहा है। तो अब इस केस में पर्सन को ओल्ड रिजीम में बेनिफिट है अवेल करने की। तो अगर वो टैक्स पे कर रहा है, यानी अगर उसकी टैक्स की कैलकुलेशन हो रही है, तभी उसके पास इन दो रिजीम को कंपेयर करने की ऑप्शन है, और तभी फिर वो 7.2 लाख का टैक्स गवर्नमेंट को भर सकता है 10 लाख की बजाय। पर अगर वो पर्सन सिर्फ यहाँ पर अटक गया है, यानी वो चाहता है कि फर्दर मैं अब अपने इस कैपिटल गेन को री इन्वेस्ट करके जो हमारे बेनिफिट्स हैं सेक्शन 54 या 54 एफ के, मैं वो क्लेम कर लेता हूँ, तो फिर ये जो हमारा आगे टैक्सेशन का पार्ट है वो उसके लिए एप्लीकेबल ही नहीं होगा। उसको जो कैपिटल गेन है, ये नए रूल से ये वाला 80 लाख, इसी को फर्दर जो इन्वेस्ट करने के लिए हमारी कंडीशंस हैं वो सारी फॉलो करनी पड़ेगी। तो ये सेलर के पॉइंट ऑफ व्यू से हमारा टैक्सेशन है कि आपका कैपिटल गेन कैसे निकलेगा और कैपिटल गेन पर फिर टैक्स रेट कैसे एप्लीकेबल होगा। तो हमने बायर के पॉइंट ऑफ व्यू से भी समझ लिया और सेलर के पॉइंट ऑफ व्यू से भी समझ लिया। Property की जब हम बात करते हैं ना, बहुत सारे पर्सन कंफ्यूज हो जाते हैं कि मैडम क्या आप लैंड की बात कर रहे हो, क्या आप फ्लैट की बात कर रहे हो, फ्लोर की बात कर रहे हो, विला की बात कर रहे हो, बिल्डिंग की बात कर रहे हो, शॉप की बात कर रहे हो। तो यहाँ पर समझिए ये सभी के लिए सेम ही रूल एप्लीकेबल है। क्लियर आपको? पर ये इंडिविजुअल एचयूएफ के लिए है जो भी मैंने आपको समझाया। कंपनीज के लिए तो सिर्फ नया रिजीम ही अवेलेबल है। फार्म की अगर हम बात करें, अदर देन इंडिविजुअल एचयूएफ और रेजिडेंट की अगर हम बात करें, तो उनके लिए तो फिर एक ही ऑप्शन अवेलेबल है टैक्स के केस में। अब हम डिस्कशन कर रहे हैं number three, renting of property. Rent के केस में दो तरीके से फर्क होगा, ऑनर के लिए और टेनेंट के लिए। तो पहले मैं टेनेंट का प्रोस्पेक्टिव आपके साथ शेयर करती हूँ। अगर कोई पर्सन घर किराए पे ले रहा है और उसका rent fifty thousand rupees per month से ज़्यादा है, तो उसको ऑनर का TDS डिडक्ट करना होता है। इस TDS का रेट थर्टियथ सितंबर 2024 तक गवर्नमेंट ने अनाउंस कर रखा था 5%, बट अब ये TDS रेट 1 October 2024 से हो गया है 2%। हमारी मेट्रो सिटीज़ हैं, वहाँ पर जो Property है उनके रेंट बहुत ज़्यादा होते हैं। तो अगर कोई पर्सन रेंट पे कर रहा है पचास हज़ार रुपये पर मंथ से ज़्यादा, तो उनको अपने ऑनर का TDS डिडक्ट करना होता है। थर्टी सितंबर तक ये रेट फाइव परसेंट रहेगा और 1 October से ये रेट टू परसेंट हो गया है। ये जो TDS की डिडक्शन है और इसकी पेमेंट है, ये पैन बेस्ड होती है। इस केस में पर्सन को कोई भी टैन लेने की रिक्वायरमेंट नहीं होती, इनके लिए कुछ अलग से फॉर्म होते हैं जिसके बेस पर आप ये TDS पे कर सकते हैं। इसकी मैंने डिटेल में वीडियो बनाई हुई है, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे रही हूँ, उससे आपको पता चल जाएगा ये TDS काटने के बाद पे कैसे करना है, मैंने लाइव दिखाया। अब समझते हैं ऑनर के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो अगर किसी पर्सन ने अपनी Property को रेंट पे दिया होता है तो जो वो इनकम अर्न करता है उस रेंट से, वो कंसीडर होती है इनकम फ्रॉम हाउस Property के हेड के अंदर। जैसे मान लीजिए इसी केस में हम मानते हैं रेंट था 55,000, तो अगर ये पर्सन ऑनर है तो ये 55,000 अगर पूरे 12 महीने Property रेंट पर रही इसको मल्टीप्लाई करेगा ट्वेल्व से और फिर ये बनेगा ये बनेगा अमाउंट सिक्स लाख सिक्सटी थाउजेंड, ये उसकी इनकम मानी जाएगी। बट Property के केस में डायरेक्टली थर्टी परसेंट की हमें स्टैंडर्ड डिडक्शन मिल, जहाँ से सीधे सीधे one lakh ninety eight thousand directly minus कर दिया जाएगा। ये जो बैलेंस आएगा वो इसकी इनकम four lakh sixty two thousand यहाँ पर इसकी इनकम मानी जाएगी। अब Property के केस में एक और बेनिफिट मिलता है, लेट आउट Property के केस में आप इंटरेस्ट ऑन हाउसिंग लोन की भी डिडक्शन ले सकते हो। मान लो उस Property के लिए आपने हाउसिंग लोन लिया हुआ है और उस पर आप इंटरेस्ट पे कर रहे हो तो उसकी भी आप डिडक्शन ले सकते हो। और इसके अंदर तो फिर टू लाख की लिमिट भी अप्लाई नहीं होती जो सेल्फ ऑक्यूपाइड Property के ऊपर होती है। तो बहुत बेनिफिट हो जाता है ओनर को भी कि वो इस तरह से अपनी इनकम दिखा के और फिर अगर उसने हाउसिंग लोन लिया है उसके इंटरेस्ट का भी बेनिफिट ले सकता है। तो ये टैक्सेशन हमारी एप्लीकेबल होती है रेंटिंग के केस में। यहाँ मैं आपके साथ रेंटिंग के केस में Income Tax के प्रोविजंस डिस्कस कर रही हूँ। रेंटिंग के केस में हमारा gst भी एप्लीकेबल होता है, तो उसके लिए भी लेटेस्ट ही गवर्नमेंट ने काफ़ी सारे प्रोविजंस चेंज किए हैं। उस वीडियो को देखने का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में और सारे ही इंपॉर्टेंट लिंक्स आपको कमेंट में भी दिखेंगे। पहला पहला कमेंट पढ़िए, उसमें सारे इंपॉर्टेंट लिंक्स आपको मिल रहे हैं। तो जैसा कि मैंने आपको बताया है कि आपका Credit Score बहुत इंपॉर्टेंट होता है, डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से अभी फ्री में अपना Credit Score ज़रूर चेक करें। इतनी इंपॉर्टेंट वीडियो को आपने खुद तो देख ही लिया है, नीचे ही शेयर टैब है, शेयर करना ना भूलें। साथ ही उसी के साथ आपको दिखेगा सब्सक्राइब बटन, इस पर क्लिक कर लेना, आपके लिए बिल्कुल फ्री है। Thank you so much.